Hello everyone, welcome to library science notes. आज के टॉपिक में हम Human Resource Management के बारे में पढ़ने वाले हैं। HRM क्या है? ये Management का एक कॉन्सेप्ट है और Management जो है वो हमें बीलिब और एमलिब दोनों में पढ़नी होती है और यही कॉन्सेप्ट हम यहाँ पर आज समझने वाले हैं कि क्या होता है। तो सबसे पहले Management क्या है? देखिए, किसी भी संस्था में जितनी भी गतिविधियाँ यानी एक्टिविटीज़ होती हैं उन सभी को मैनेज करने की, आपस में कोऑर्डिनेट करने की ज़रूरत होती है और उसी के लिए हम Human Resource Management की बात कर रहे हैं। ह्यूमन रिसोर्स इसलिए क्योंकि यहाँ पर हम रिसोर्सेज जो मटेरियल हैं उनकी भी बात करेंगे और रिसोर्सेज जो कि ह्यूमंस हैं उनकी भी बात करेंगे, इसलिए Human Resource Management कहा गया है। तो सबसे पहले आप जो स्क्रीन पे इमेज देख रहे हैं इसमें सेंटर में HRM है और साइड में इनकी सारी एक्टिविटीज़ लिखी हुई हैं जो भी ये करवाते हैं, जैसे रिक्रूटमेंट है, सिलेक्शन है, training, discipline, development, reward system, productivity, motivation and unions. जितनी भी चीज़ें हैं इन सब में ह्यूमंस का कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट होता है और उनको जब आपस में कोऑर्डिनेट करने की कोशिश होती है तो उसी को हम Human Resource Management कह देते हैं। अब हम हम जो पढ़ रहे हैं वो लाइब्रेरी के टर्म्स में पढ़ रहे हैं और ये जो कॉन्सेप्ट है ये इंडस्ट्रियल एरिया से निकला हुआ कॉन्सेप्ट है, क्योंकि जो Management है वो अपने आप में एक बेसिक सब्जेक्ट नहीं है, ये किसी भी विषय के साथ जोड़ा जा सकता है और एक नया विषय बन जाता है। तो Management का इम्प्लीमेंटेशन हम हर एक विषय में कर सकते हैं और यहाँ हम लाइब्रेरी के कंटेक्स्ट में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर एक अलग से मैनेजर नहीं होगा। जब भी यहाँ पे आपके सामने ये टर्म आएगा कि ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करने की बात हो रही है तो कौन मैनेज करेगा? जो लाइब्रेरी में अथॉरिटी होगी, जो हाईएस्ट लेवल अथॉरिटी होती है, उन्हीं के पास सारा का सारा कंट्रोल होता है अपने स्टाफ को मैनेज करने का। तो जो एचआर मैनेजर होता है उसकी भी भूमिका यहाँ पर जो है हमारे हाई लेवल ऑफिसर्स जो हैं हमारी लाइब्रेरी में वही लोग निभाते हैं। तो सबसे पहले तो HRM है क्या? Human resource management is a part of management process. Management process जो होता है उसी का ही एक हिस्सा है, अलग नहीं है उससे। Which develops and manage human element of enterprise, यानी किसी भी संस्था में जहाँ पे ह्यूमंस की इन्वॉल्वमेंट होती है, यानी जो वर्क फोर्स है उसकी बात होती है, तो उनसे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनको मैनेज करने का काम जो है वो HRM के अंतर्गत आता है। HRM involve determining the organisation's need of human resources, that is recruitment, selection, training, development etcetera. क्या कहा जा रहा है कि देखिए किसी भी संस्था में कितनी पोजीशंस वैकेंट हैं इसको पता लगाने का काम कौन करता है? एचआर करता है। यानी संस्था के अंदर ही एक डिपार्टमेंट होता है जो इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है कि कितने नए लोगों को हायर करना है, उनके पास क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितना किस तरीके का स्किल होना चाहिए। उनका रिक्रूटमेंट का मतलब होता है कि एडवर्टीजमेंट्स फ्लैश करना, लोगों को अट्रैक्ट करना कि वो आपके पास अप्लाई करें। अब जब आपके पास बहुत सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी, पूल ऑफ एप्लीकेशंस आप रिसीव कर लेंगे, तो उसमें से जो लोग क्वालिफाइड हैं, जो लोग एलिजिबल हैं, उनको छांटने की जो प्रोसेस होती है वो सिलेक्शन कहलाती है। अब सिलेक्ट करने के बाद में अगर फ्रेशर हैं तो उनको ट्रेनिंग की भी ज़रूरत होगी ताकि उनका काम आसान हो सके, और आपने जिनको हायर करने के लिए इतना खर्चा किया है, वो वो लोग अपना एफिशिएंसी को बढ़ा सकें। उसके लिए उनकी ट्रेनिंग होगी, उनके डेवलपमेंट कोर्सेज होंगे, उनके आपके समय के समय को बचाने के लिए और उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए। फिर अब फंक्शंस किस तरीके के होते हैं HRM के तहत? देखिए दो तरीके के फंक्शंस होंगे, एक तो मैनेजरियल और एक ऑपरेटिव। यानी मैनेजरियल फंक्शंस वो होंगे जो किसी भी Management प्रिंसिपल के तहत आने चाहिए नॉर्मल। कौन कौन से? Planning, organising, staffing, directing, coordinating, reporting and budgeting. ये बेसिक फंक्शंस हैं, मैनेजरियल फंक्शंस हैं, मैनेजरियल एक्टिविटीज़ हैं जो कि होती ही होती हैं। अब इसमें क्या होता है, it include basic function like planning the work to be done in advance. Planning में क्या हो रहा है कि भाई कौन सा काम क्या होना है, किस उद्देश्य के साथ कौन सा काम करवाया जाना है, वो कौन करेगा, कैसे करेगा, उसमें क्या स्किल्स होनी चाहिए और क्या कितना बजट लगेगा, फाइनेंस की रिक्वायरमेंट क्या होगी, एक्सपेंसेस क्या होंगे, और डायरेक्शंस देना कि जो लोग उसमें इन्वॉल्व हैं उस एक्टिविटी में, उस काम को कर रहे हैं, वो सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अकाउंटेबिलिटी किसकी होगी उनकी, ये सारी चीज़ें मैनेजरियल फंक्शंस में आती हैं। फिर दूसरा क्या है, ऑपरेटिव फंक्शंस। ऑपरेटिव में क्या है, प्रोक्योरमेंट करना, उनका डेवलपमेंट करना, उनको सही कॉम्पनसेशन देना, ठीक है, इंटीग्रेशन करना, ये सारी चीज़ें, यानी those task और duties which are specifically performed by the human resource. देखिए अगर Management के तहत एक अलग डिपार्टमेंट बनाया गया है एचआर का, तो एचआर की कुछ स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ भी तो होंगी ना, जो काम वही करेंगे। तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किया गया है कि मैनेजरियल फंक्शंस कौन से होते हैं और मैनेजर Management के तहत जो HRM का डिपार्टमेंट होता है उसके कौन से फंक्शंस होते हैं, इनको सेपरेट कर दिया गया है, ठीक है। तो performed by the human resource और पर्सोनेल डिपार्टमेंट, ये पर्सोनेल वर्ड है, पर्सोनेल का मतलब होता है वर्कर्स या फिर स्टाफ को कहते हैं, ये Management का टर्म है। और such as employment, development, compensation, integration, ये सब एचआर डिपार्टमेंट के फंक्शंस होते हैं स्पेसिफिक। अब लाइब्रेरी के कंटेक्स्ट में कैसे समझें? इन अ लाइब्रेरी, लाइब्रेरियन जो कि हाईएस्ट अथॉरिटी होता है, plays the role of an HR manager, यानी वो यहाँ मैनेजर की भूमिका निभाता है, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। As he manages the dispute and oversees the work of employees, वो क्या करता है, अगर किसी भी आपस में एम्प्लॉयज़ के बीच में झगड़ा हो जाता है या किसी चीज़ को लेकर के मतभेद होता है, तो उसको सॉल्व करने के लिए, रिजॉल्व करने के लिए वो कहाँ जाते हैं, वो हायर अथॉरिटी के पास जाते हैं, वही करता है। और किसको क्या असाइन होना है काम, वो बेस्ड ऑन their skill कि वो क्या काम कर सकते हैं, कितने एफिशिएंट हैं, वो कौन करता है, वो भी हमेशा लाइब्रेरियन ही उनको गाइड करता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आ गई। Then generally when these functions are carried out at small level, देखिए अब इसमें आपको स्टाफिंग का मतलब बताया जा रहा है, यानी जनरली when these functions, यही जो मैनेजरियल फंक्शंस हैं इनको जब स्मॉलर लेवल पे, स्मॉल स्केल पे, छोटी संस्था में किया जाता है बाय एवरी मैनेजर, तो हम इसको क्या कहते हैं, हम इसको स्टाफिंग फंक्शन कहते हैं।
लेकिन when these functions are performed at larger scale in a big organization, यानी किसी बड़ी संस्था में बहुत बड़े पैमाने पे यही स्टाफिंग वाला यानी लोगों को भर्ती करने का जो प्रोसेस होता है जब वो किया जाता है तो उसके लिए एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया जाता है जिसको कि human resource department, human resource management department कहते हैं। ठीक, बस इतना ही फ़र्क है कि स्टाफिंग का जो फंक्शन जो हम पढ़ते हैं वही चीज़ HRM में भी होती है, लेकिन ये डिपार्टमेंट अलग है, बड़े लेवल पे है, इसलिए इसका यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन दे दिया गया है। लिखने के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं कि आप किस तरीके से अपना आंसर राइटिंग बेटर बना सकें। HRM was developed as a slow process with industrial revolution. मैंने आपको स्टार्टिंग में ये चीज़ कही थी कि जो Management का कॉन्सेप्ट है वो इंडस्ट्रीज से निकल करके आया है, तो यहाँ पे उसका भी एक्सप्लेनेशन है कि कैसे। तो HRM human resource management का जो ये प्रोसेस है ये धीरे धीरे डेवलप हुआ है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के साथ। The role of trade union increased and force the management to create the post of welfare officer. शुरुआत कैसे हुई कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जब हुआ, रिवोल्यूशन जब हुआ, तो उस टाइम पे जो इंडस्ट्रीज़ थी वहाँ पे एक पोस्ट क्रिएट की गई वेलफेयर ऑफिसर की, और वही वेलफेयर ऑफिसर की जो पोस्ट थी उसका नाम बाद में चेंज करके एचआर कर दिया गया। ठीक है, तो उसी के बारे में हम आप पढ़ते हैं। तो HRM refers to the management and control of every activity related with personnel of the organisation, यानी संस्था में जितने भी लोग वर्कफोर्स काम कर रहे हैं जो कि ह्यूमंस हैं, उनकी रिगार्डिंग जो भी चीज़ें होंगी वो सब इसी कॉन्सेप्ट में आ जाएंगी। अब हम लाइब्रेरी के कंटेक्स्ट में पढ़ेंगे तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि किस तरीके के रिसोर्सेज को मैनेज करने का काम किया जाएगा। तो हमारे पास तीन तरीके की रिसोर्सेज होती हैं, एक होता है मैन, दूसरा मटेरियल और तीसरा मशीन। अब ये जो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इसको लिखने के लिए आपके पास बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल होगा अगर आप अच्छा थोड़ी बहुत स्किल है आपकी आंसर राइटिंग में, क्योंकि मैन मैंने बोल दिया तो मैन की कैटेगरी में हमारा सारा का सारा स्टाफ आ गया। अब उसकी डेजिग्नेशन कुछ भी हो सकती है, उसका स्किल कुछ भी रिक्वायरमेंट हो सकता है कि उस पोजीशन पर काम करने के लिए क्या स्किल स्किल रिक्वायरमेंट चाहिए, और आप इसमें ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर भी बता सकते हैं। जैसे अगर यूनिवर्सिटी सिस्टम की बात करें तो सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियन होता है, उसके नीचे डेप्यूटी लाइब्रेरियन होता है। तो ऐसे करके जो पूरा स्ट्रक्चर है, पूरा का पूरा स्टाफिंग का स्ट्रक्चर जो है हमारा, वो मेन की कैटेगरी में आ गया, जो भी लोग काम कर रहे हैं चाहे वो लाइब्रेरी अटेंडेंट ही क्यों ना हो। दूसरा है मटेरियल। तो लाइब्रेरी के पास किस तरीके का मटेरियल होगा, जो हमारे पास किताबें हैं अगर वो फिजिकल फॉर्म में हैं तो वो भी, अगर वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है तो भी, या वो ऑनलाइन फॉर्मेट में है, जो भी है आपके पास में जितना भी कंटेंट है वो सारा मटेरियल में आ जाएगा। फिर मशीन में क्या आएगा, मशीन में वो सारे के सारे हार्डवेयर डिवाइसेस आएंगे जो कि लाइब्रेरी में इम्प्लीमेंटेड हैं, लाइब्रेरी में आपके यूज़र की सहायता के लिए हैं, आपके डेली काम के लिए हैं। प्रिंटर हो गया, अलग अलग तरह के सॉफ्टवेयर्स हो गए, फोटोस्टेट मशीन जिससे हम रेप्रोग्राफी सर्विस देते हैं, और स्कैनर है, ये सब जितनी भी कंप्यूटर है सब कुछ इसी में आ जाएगा। जितनी की चीज़ों के बारे में आप सोच सकते हैं हार्डवेयर कंपोनेंट, वो सारे मशीन की कैटेगरी में आ जाएंगे। अब Library Management में क्या आएगा, देखिए it refers to the management of man, material and machine, यानी इन तीनों चीज़ों की जो Management की बात होती है, इनके आपस के तालमेल की जो बात होती है कि कैसे काम करना है इन चीज़ों को यूज़ करके कि हमारी एफिशिएंसी बढ़े, हमारे यूज़र्स की हेल्प हो, उनका टाइम सेव हो और ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स हमारी लाइब्रेरी में विजिट करें, तो इसी को हम Library Management कह देते हैं। ये पूरी की पूरी प्रोसेस को जहाँ पे सिर्फ ये तीन चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। आगे अब ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है, it include all the employees from top to bottom, either authority और लोएस्ट लेवल एम्प्लॉय। देखिए एम्प्लॉय यानी स्टाफ, स्टाफ में आपकी हाईएस्ट अथॉरिटी भी आ जाएगी, lower, lower, lower level authority भी आ जाएगी, यानी कि आपका जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियन है वहाँ से लेकर के लाइब्रेरी अटेंडेंट तक, एक क्लीनर तक, जो भी है सभी लोग स्टाफ की कैटेगरी में ही आते हैं। टॉप लेवल एचआर्स, अब देखिए यहाँ पे एचआर की तीन लेवल्स बता रही हूँ मैं आपको, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तीन लेवल क्योंकि हम एक एचआर डिपार्टमेंट की बात कर रहे हैं। लाइब्रेरी में सिर्फ एक मैनेजर होता है जो कि हमारा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियन ही होता है, वही ये सारे फंक्शंस करता है। लेकिन अगर बहुत बड़े लेवल पे बात की जाए, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे अलग से एचआर का डिपार्टमेंट बना हुआ है, तो वहाँ पे भी एचआर के तीन लेवल्स होंगे। यानी एक तो हायर अथॉरिटी हो गई एचआर की जो कि प्लान्स बनाएगी, और जो दूसरा मिडिल लेवल एचआर होंगे वो क्या करेंगे, उन प्लान्स को एग्जीक्यूट करेंगे, और जो बॉटम लेवल एचआर होंगे वो क्या करेंगे, वो एक्चुअली में प्लान, जो प्लान एग्जीक्यूट किया गया है उसकी इम्प्लीमेंटेशन का काम देखेंगे और वर्क फोर्स से काम करवाएंगे। तो ये तीन क्लासिफिकेशंस हो गए इसके। देन एक डेफिनेशन आपको आनी चाहिए, तो हम यहाँ पर इवान सेविच की डेफिनेशन देखेंगे। क्या कहते हैं ये कि HRM is a function performed in organisation that facilitate most effective use of people to achieve organisational and individual goal. देखिए ऑर्गेनाइजेशनल और इंडिविजुअल गोल की बात का क्या मतलब है कि यानी आप किसी संस्था से जब जुड़ते हैं तो वहाँ जुड़ने के पीछे आपका अपना सेल्फ मोटिव होता है, कुछ ना कुछ कि आपको किसी पोजीशन पे काम करना है, आपके पास अथॉरिटी दी जा रही है आपको कि आपको एक डेजिग्नेशन मिलेगा, आपको कुछ पैसे मिलेंगे, आपको सैलरी मिलेगी। तो ये मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है कि मुझे एक डेजिग्नेशन मिल जाएगी, मुझे मंथली सैलरी मिलेगी, ये सब चीज़ें मेरे पर्सनल नीड है कि वो सेटिस्फाई होंगे। लेकिन ऑर्गेनाइजेशनल गोल क्या होगा, अल्टीमेटली अगर हम दस लोग काम कर रहे हैं किसी लाइब्रेरी में तो इंडिविजुअल इंटरेस्ट हमारा अलग है, लेकिन सबका जनरल इंटरेस्ट क्या है कि हमारी जो संस्था है, हमारी जो लाइब्रेरी है वो अच्छे से फंक्शन करे, फ्रूटफुल रिजल्ट्स हो, हमारे सारे ऑब्जेक्टिव्स पूरे हों, हमारे यूज़र्स जो हैं वो सेटिस्फाइड रहें हमसे और हमारी सर्विसेज जो है वो हमेशा उनके लिए अच्छी रहें। तो ये सब क्या है, ये ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स हैं। तो एचआर का काम क्या होता है, वो हमेशा यही कोशिश करता है कि दोनों की जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट है और जो ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट है उनके उनके बीच में हारमोनी रहे और तालमेल बना रहे ताकि काम इफ़ेक्टिव तरीके से हो सके।
फिर हमें HRM की ज़रूरत क्यों है? जाहिर सी बात है, हम इतना एचआर के बारे में यानी ह्यूमन रिसोर्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो अलग से डिपार्टमेंट बनाने की या इस तरीके के फंक्शंस करने की ज़रूरत क्यों है? इसके पीछे कुछ कुछ रीजंस हैं। Recruitment and selection, training and development, performance appraisal, developing public relation and employee satisfaction. इन चीज़ों को करने के लिए हमें एचआर की ज़रूरत पड़ती है, अलग डिपार्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है जो कि इन सब चीज़ों की ध्यान देते हैं इनके पीछे। अब there are three main fields that make HRM. तीन बेसिक चीज़ें मिल करके HRM को बनाती हैं, कंप्लीट करती हैं। वो क्या क्या है? Staffing, compensation and defining the work. वो कैसे, आगे देखते हैं। सबसे पहले रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन, ये क्या कह रहा है? HRM is a very necessary activity in sorry HRM is very necessary in performing the activities related with recruitment and selection of human resource for selecting the right person. Recruitment और सिलेक्शन क्यों कर रहे हैं? सबसे पहले तो रिक्रूटमेंट एक ऐसा प्रोसेस है, एक पॉजिटिव प्रोसेस है जहाँ पे हम अपने यहाँ पे जो वैकेंसीज़ हैं, जितनी भी पोजीशंस वैकेंट हैं उनको एडवर्टाइज़ करते हैं अलग अलग माध्यम से, और ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लोग हमें अप्रोच करें, हमारे यहाँ एप्लीकेशंस लगाएं वैकेंसी के लिए। और सिलेक्शन को हम एक नेगेटिव प्रोसेस करते हैं, कहते हैं इसलिए क्योंकि हमारे पास मान लीजिए दस वैकेंसीज़ के लिए सौ एप्लीकेशंस आ गई तो हम सबको कंसीडर नहीं करेंगे। Based on the data provided in their forms जो उन्होंने भेजा है, हम उसमें से लोगों को छांट के अलग करेंगे। यानी सौ में से हम उन पचास लोगों को, साठ लोगों को सिलेक्ट करेंगे जो कि हमें बेस्ट अपीयर होते हैं उनके फर्स्ट रेज्यूमे या डेटा जो उन्होंने भेजा है उसको देख करके। तो ये रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन का काम कौन करेगा? एचआर करेंगे, जो कि ये देखेंगे कि किस तरीके की रिक्वायरमेंट है और किस तरीके के लोगों ने फॉर्म भरा है। फिर अब अपना ही एग्जाम्पल ले लीजिए कि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा भी होता है कि कहीं पे वैकेंसी आई है, आपने फॉर्म भरा है, लेकिन उसमें एक क्लॉज था कि अगर आपके फॉर्म में कहीं कोई मिस्टेक हुई तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा, आपका कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल हो जाएगा। बट आपको कभी कोई नोटिफिकेशन आता है कि आपका वो कैंसिल हो गया है फॉर्म? नहीं आता है। तो उसके पीछे रीज़न क्या है कि बहुत सारे लोगों के एप्लीकेशन रिजेक्ट होते हो जाती हैं फर्स्ट स्टेज पे ही, लेकिन उनको पता नहीं चलता है। ठीक है, देन कम्स ट्रेनिंग. अब selected employees need to be trained to work efficiently without wasting time and effort. Training की ज़रूरत क्यों पड़ती है कि अगर आप कोई फ्रेशर हैं या मान लीजिए आप एक्सपीरियंस्ड भी हैं लेकिन आपने दूसरी संस्था में काम किया है, अब यहाँ का नेचर अलग है, यहाँ पे हो सकता है आपसे कुछ और काम करवाया जा रहा हो जिस तरीके का काम आपने नहीं किया है, या आपको सॉफ्टवेयर की जानकारी है लेकिन इस सॉफ्टवेयर में आपने पहले काम नहीं किया है, इसमें अलग तरीके का डेटा फीड करना है, कुछ भी हो सकता है, तो वो काम पहले आपको सिखाया जाएगा, आपकी ट्रेनिंग की जाएगी। उससे क्या होगा, आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, एफिशिएंसी, और आपका समय कम से कम वेस्ट होगा। और आपका समय बचाने की कोशिश क्यों की जा रही है? क्योंकि आपके ऊपर पैसे लगाए गए हैं, एक प्रोसेस के थ्रू आपको सिलेक्ट किया गया है, तो वो बहुत ज़रूरी होता है।
और फिर आता है आपका परफॉर्मेंस अप्रेजल। परफॉर्मेंस अप्रेजल ज़्यादातर जो गवर्नमेंट सेक्टर होता है उसमें साल में एक बार लोगों की अप्रेजल रिपोर्ट भेजी जाती है कि किसी का प्रमोशन होना है या किसी की सैलरी वगैरह बढ़ानी है, उनका वो बेस्ड ऑन कि उन्होंने साल भर में कैसी परफॉर्मेंस दी है। और ऐसा ही प्राइवेट सेक्टर में भी होता है कि हर साल जब इंक्रीमेंट की बारी आती है तो ये ज़रूर देखा जाता है कि साल भर में आपका काम कैसा रहा, तो इसको अप्रेजल कहते हैं। जहाँ पे हो सकता है आपकी कई बार ऐसा होगा कि सिर्फ आपकी सैलरी बढ़ेगी और कई बार ऐसा भी होता है कि आपकी पोजीशन भी बढ़ाई जा रही है और आपको साथ में कुछ एक्स्ट्रा पैसे ऑफर किए जा रहे हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि सिर्फ आपकी पोजीशन बढ़ी है, सैलरी आपकी वही है। तो ये अप्रेजल किसी भी फॉर्म में हो सकता है। फिर डेवलपमेंट, डेवलपिंग पब्लिक रिलेशन, ये कैसे होगा? इसमें आप एक वर्ड इमेजिन कर सकते हैं जो हम आउटरीच कहते हैं, यानी एक्सटेंशन सर्विसेज। तो librarian undertake to organise different workshop. अब लाइब्रेरी क्या कर रही है, जो बीइंग अ लाइब्रेरियन मैं क्या करूँगी, मैं अपने संस्था में वर्कशॉप करवाऊँगी, सेमिनार करवाऊँगी, कॉन्फ्रेंसेस करवाऊँगी, अलग अलग तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कराऊँगी और एक्सटेंशन सर्विसेज दूंगी लोगों को, ताकि मेरी लाइब्रेरी की पब्लिसिटी हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुझसे जुड़ सकें, मेरे सर्विसेज के बारे में जान सकें। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये मैं पब्लिक रिलेशन डेवलप करने की कोशिश कर रही हूँ। मेरे यहाँ जो यूज़र्स आ रहे हैं मैं उनसे फीडबैक ले रही हूँ, उनसे बात कर रही हूँ और उनकी नीड्स को समझ के अपने यहाँ का कलेक्शन को और बेटर करने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। फिर एम्प्लॉय सेटिस्फेक्शन भी ज़रूरी है। अगर हम किसी संस्था में काम कर रहे हैं तो हमें जो सैलरी मिल रही है और हम जिस तरीके का काम कर रहे हैं उन दोनों के बीच में हमें सेटिस्फाइड फील हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो एचआर जो है वो ये भी जानने की कोशिश करता है कि कोई जो मेरे यहाँ का एम्प्लॉय है वो ओवर बर्डन फील तो नहीं कर रहा है, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई काम बहुत ज़्यादा कर रहा है और उसकी जो सैलरी है वो इतनी है कि उसको लगता है नहीं भाई मैं तो कुछ टाइम में छोड़ दूँगा। तो ये सब चीज़ें जो है वो बहुत ज़रूरी हैं और ये सब का ध्यान कौन देता है, ये एचआर ध्यान देता है। ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं HRM के पीछे, ये सर्विस इस तरीके का Management क्रिएट करने के पीछे क्या उद्देश्य रहा होगा। लाइब्रेरी इथिक्स मेंटेन करना। देखिए जब आप कहीं काम करते हैं तो वहाँ के कुछ अनसेड रूल्स होते हैं, कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं जो आपको फॉलो करना पड़ता है, कुछ मॉरल ऑब्लिगेशंस ड्यूटीज़ होती हैं कि हम कहीं काम कर रहे हैं तो सबॉर्डिनेट के साथ में, सीनियर के साथ में और जो लोग हैं वहाँ पे इन्वॉल्व, जो यूज़र्स हैं उनके साथ किस तरीके का रिलेशन होना चाहिए, तो वो हमारे इथिक्स में आ जाता है। और organisational objective, HRM is a means to achieve efficiency and effectiveness by hiring right person. अगर सही इंसान जो कि जिसके पास वो नेसेसरी क्वालिफिकेशन है जो किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन के लिए चाहिए, उसको हम हायर करते हैं तो हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव जो है, उद्देश्य जो है उसको हायर करने का तभी पूरा हो पाएगा। वरना अगर उसके पास में रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन ही नहीं है और उसको हायर कर लिया तो वो काम कौन करेगा? वो तो फिर ऐसे ही है कि बस काम चल रहा है लेकिन एफिशिएंसी भी नहीं है, उसको स्किल भी नहीं है, तो हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव कैसे पूरा हो पाएगा। इसलिए selecting the right person with right qualification at right time is very necessary और ये काम हमेशा HRM देखता है। इंश्योर स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल। अब एक बंदे को हायर करने के लिए आपने इतना टाइम लगाया, इतनी एडवर्टीजमेंट करी, इंटरव्यूज़ लिए, आपका समय भी गया, आपके एक्सपेंसेस भी लगे, तो कोशिश ये रहती है कि जो नए लोग संस्था में आए हैं वो कुछ समय तक वहाँ टिकें, मैं टिके वर्ड इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि भाई कुछ समय तक, लगभग मान लीजिए दो तीन साल तक अगर वो रुक करके जाते हैं और वो सही काम करते हैं तो फिर आपको उस तरफ दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं है। वरना कोई आया, उसने छः महीने काम किया और उसके बाद में वो छोड़कर चला गया। ज़्यादातर प्राइवेट सेक्टर में जो लाइब्रेरियंस हैं उनके साथ ऐसा होता है, वो इतना ओवरबर्डन फील करते हैं कि कुछ समय में जॉब छोड़ देते हैं। तो एक आया, उसने छः महीने काम किया, अपने हिसाब से सब कुछ सेटअप किया, फिर उसने छोड़ दिया। फिर दूसरा आया, फिर उसको समझाया, फिर उसने अपने हिसाब से थोड़ा बहुत काम किया, फिर उसने छोड़ दिया। तो इसके इससे इसमें क्या हो रहा है, जो संस्था है उसका नुकसान हो रहा है कि बार बार उसको उसी एक सेक्शन की तरफ बार बार ध्यान देना पड़ रहा है कि इसको सिखाना है, फिर ये कैसा काम कर रहा है, सही कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है। तो ये सारी चीज़ें तभी वो कोशिश करते हैं कि सही रेम्यूनरेशन दे करके थोड़ा बहुत इनके साथ इनको समझा के चीज़ें इनको रोकने की कोशिश की जाए कि ये जल्दी जाए ना। फिर इक्वल रेम्यूनरेशन का क्या मतलब है कि सभी एम्प्लॉयज़ जो वहाँ काम कर रहे हैं, अगर वो सामान्य पद पर हैं, मान लीजिए तीन लोग, तो तीनों को समान काम में मिले और समान उनको सैलरी मिले, यानी उनको ऐसा फील ना हो कि मैं काम ज़्यादा कर रही हूँ लेकिन मुझे सैलरी कम दी जा रही है। तो ये पूरा टॉपिक था हमारा HRM का, एंड I hope ये आपको समझ में आया हो। फॉर एनी क्वेरी आप कमेंट कर सकते हैं और उसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। Thank you.